Hello everyone, I am Sumhani and this is my first full video So, आज मैं आपको Mathematics के Book से Chapter 12 Ratio and Proportion के Exercise 12.1 के कुछ questions कराने वाली हूँ So, चलो start करते हैं इसमें first question में कह रहा है There are 20 girls and 15 boys in a class एक class है जिसमें 20 girls है and 15 boys है Okay What is the ratio of number of girls to the number of boys? अब यहाँ पर ratio पूछा है कि girls की और boys की ratio बताओ तो girls पहले लिखा है तो हम numerator में girls पहले लिखेंगे कितने हैं girls और जब boys second है तो हम इसमें denominator में लिखेंगे Question में girls पहले है तो हम girls लिखेंगे उपर मितलब numerator में तो girls कितनी है 20 है और boys कितने है 15 है अब हम इसको simplify करेंगे यह fact की table से जा रहा है तो 5 4 is a 20 5 3 is a 15 तो इसका ratio कितना आगया 4 ratio 3 तो चलो बी पार्ट में बी पार्ट के कह रहा है what is the ratio of number of girls to the total number of student in a class इसमें question में तो बताया नहीं है कि total कितने है तो total कितने आएंगे जब हम girls और boys को plus कर देंगे तो 20 plus 15 कितना होता है 35 तो यहां पर total student आगये 35 और girls कितनी है 20 तो अब हम इस इन दोनों का ratio निकाल लेंगे question में पहले girls है तो numerator में girls लिखेंगे देखो girls कितनी है 20 total student कितने हो गई थे हमारे 35 अब हम इसको करेंगे simplify तो यह दोनों 5 के table से अब है किसी एक टेबल से तो नहीं जा रहे इसकी कितने आ गए ratio 4 रेशो 7 तो यह था आपका बीपार्ट का अंसर फर्स्ट कोर्शन तो complete हो गया आप चलो second question के तरफ चलते इसमें बोल रहा है out of 30 students in a class out of का मतलब होता है इस में से तो 30 student में से 6 student को football पसंद है और 12 student को cricket पसंद है and remaining like tennis और जो बच गए उन student को tennis पसंद है find the ratio of एवाला पार्ट के कह रहे है number of student like in football to number of student like in tennis tennis का तो बताया नहीं है तो हम tennis के लिए क्या करेंगे tennis में क्या बताया था कि जो बच्चे वे student बच्चे वे कितने है तो 6 से 12 को plus करेंगे 6 plus 12 6 plus 12 कितना होता है 18 होता है तो आगए यह इसे tennis पसंद है और अगर हम इस तरीके से करें सबको plus करें तो कितना आएगा अब जो 18 आंसर आए अब हम उसको 30 से माइनस करें 30 माइनस 80 कितना होता है 12 होता है राइट तो यहां पर हम लिख देंगे 12 को यहां अंसर आगया इनहें जो है उसे टैनिस पसंद है 12 बच्चे को टैनिस पसंद है अब यहां पर पहले अब यह किस से जा रहा है थोई से जा रहा है थ्री वंजा थ्री तू जा शिक्स इसके रेशव कितने आ गई वन रेशव टू अब बीवाले पार्ट में क्या कह रहा है नंबर ऑफ स्टूडेंट लाइक कृकेट टू टोटल लंबर ऑफ सुरेंट अब टोटल लंबर भी सबको प्लस कर देंगे 30 आजाएगा ठीक है सॉरी यहां पर दिया वाभी है 30 स्टूरेंट तो अब क्रिकेट कितने बच्चों को पसंद है क्रिकेट 12 बच्चों को पसंद है पहले क्रिकेट लिख देंगे और 30 नीचे लिख देंगे इनको हम सिंप्लिफाइए करेंगे तो क्य यह जा रहा है त्री के टिबल से थ्री टूजर सिक्स्ट्री फाइब फिफ्टीन तो इसका रेशो के आएगा है तू रेशो फाइफ सो बीवाला पाट भी कंप्लीट इसका अंसर भी मैंने बता दिया और नेक्स्ट कोशन है क्या कह रहा है सी दा फिगर और फाइंड रेश compressive diagonal पूछा ईट्रेइंगल कि Rub 9033 ten ट्राइंगल को ए और त्रैंगल को पहले हम उपड्ले कोटिएंगे और सरकल को टू लिऑ देंगे इसकी रेशे कितनी आगई करी ऑडिष एगे अब second question पर चलते है number of square to all the figure inside the rectangle अब square की ratio बतानी है सारे figure से अब इसमे square कितनी है 1 और 2 2 लिख दिये हैं आपे अब इसमें total figure कितनी है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 लिख दिया अब इसको simplify तो करेंगे ने क्योंकि किसी equitable से नहीं आ रहे है तो इसके ratio आ गए 2 ratio 7 next question number of circle to all the figure inside the rectangle अब circle कितनी है 1 और 2 2 लिख दिये हाँ पे और total figure कितनी है 7 अब इसको भी हम simplify करेंगे तो इन में कुछ किसी equitable में नहीं आ रहा तो इसका answer भी 2 ratio 7 तो थर्ड वाले answer है ओके फ्रेंड्स तो इतना ही था अब हम नेक्स वीडियो में बाकी के बचे वे question करेंगे like and subscribe bye झाल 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 झाल